पीएचडी के साथ पीएचडी क्या रेगुलर कौन सा करेंगे?
पीएचडी के साथ पीएचडी रेगुलर और मास्टर कर लेंगे डिस्टेंस से।
हाँ मास्टर डिस्टेंस हाँ I think allowed है ना, अभी कुछ दिन पहले नोटिफिकेशन आया था यूजीसी का कि दो डिग्री एक साथ कर सकते हैं, एक ओपन से और एक रेगुलर से कर सकते हैं। ये अलाउड है, अभी नोटिस कुछ दिन पहले ही आया था ये नोटिफिकेशन, आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं, ऐसा है।
तो वो नोटिस में तो लिखा था for UG and PG courses.
अच्छा, तो वो मुझे फिर देखना पड़ेगा, हो सकता है मैं श्योर नहीं हूँ तो। लेकिन क्यों ऐसा करना है, कोई पीएचडी हो तभी कर सकते हैं जब वो मास्टर कर चुका हो, यही ना?
Sir एक सब्जेक्ट से मास्टर हम दूसरे सब्जेक्ट से करना चाहते हैं अगर, क्योंकि सर स्टैट्स में वैकेंसी कम होती है, मैथ्स से अगर मास्टर करना चाह रहे हैं।
ओके, हाँ तो वो मुझे देखना पड़ेगा, अगर वो आप जैसा कह रहे हैं कि पीएचडी के साथ मास्टर्स अलाउड से, PhD actually full time degree, PhD में फेलोशिप भी मिलती है, तो वैसे तो फुल टाइम में तो अलाउड नहीं होगा, पार्ट टाइम में I don't know, उसके लिए आपको मतलब मुझे लगता है पता करना पड़ेगा, मुझे तो पता नहीं है कि पीएचडी के साथ मास्टर्स कर सकते हैं कि नहीं दूसरा मास्टर्स, I don't think, अगर नोटिफ मतलब वही देखना पड़ेगा आपको रेगुलेशंस क्या है, वो रेगुलेशंस मैं श्योर तो नहीं हूँ, but
part time PhD क्या होता है सर?
part time PhD उनके लिए जो कहीं वर्किंग प्रोफेशनल है, जैसे मान लो कोई जॉब कर रहा है, जैसे मेरे जूनियर, ये भी एग्जांपल दे रहा हूँ जी, कई सारे लोग हैं, जैसे चलो अभी मान लो जैसे कोई कुछ लोग होते हैं जो एमएससी के बाद ही उनको जॉब मिल जाता है असिस्टेंट प्रोफेसर का। चलो मैं अपना, मेरा जैसे दोस्त अर्जुन लकरा है, तो वो IIT दिल्ली में मेरा क्लासमेट था, फिर जब एमएससी उसने कंप्लीट किया तो जैसे उसको, या दूसरा मेरा जूनियर एक IIT बॉम्बे में था, अनिल, अनिल किल्ला, वो अभी दिल्ली यूनिवर्सिटी के रामानुजन कॉलेज में प्रोफेसर है, असिस्टेंट प्रोफेसर, उसने पीएचडी नहीं किया है। अर्जुन IIT दिल्ली में क्लासमेट था वो भी, तो इन दोनों को एमएससी के बाद ही जॉब मिल गया मान लो जिन लोगों को, तो उसे अनिल का एग्जाम्पल लेते हैं, तो उसको मिल गया। अभी वो पीएचडी कर भी रहा, अभी उसने एडमिशन लेने की सोच रहा है, तो अब वो असिस्टेंट प्रोफेसर है डीयू में ऑलरेडी, सिर्फ मास्टर्स करके एमएससी करके, ठीक है। अब पीएचडी चूंकि करना जरूरी है, आगे प्रमोशन और ये सब के लिए पीएचडी जरूरी है, है ना, तो इस तरह से है। तो उसके लिए क्या करेगा, उसको जॉब छोड़ने की जरूरत नहीं है, वो क्या करेगा, वो कहीं IIT दिल्ली में एग्जाम्पल के लिए वो पीएचडी के लिए अप्लाई कर दिया पार्ट टाइम पीएचडी के लिए, तो उसमें क्या होता है, फेलोशिप जो मिलती है वो नहीं मिलेगी और फिर वो वहाँ कर पाएगा। लेकिन उसके लिए ज़रूरी होता है अगर दूसरे इंस्टीट्यूट से आप पीएचडी करते हैं तो पीएचडी में पहले एक साल कोर्स वर्क होता है, जिसमें आपको जैसे एमएससी में आप क्लासेस करते हैं वैसे एक साल वो पूरा कोर्स पढ़ाते हैं, जो कि पीएचडी का बैकग्राउंड मान लो समझ लो होता है कि थ्योरेटिकली चीज़ों को बैकग्राउंड स्ट्रॉन्ग करते हैं, फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग करने के लिए एक साल कोर्स वर्क चलता है। जैसे एमएससी में कोर्सेस होते हैं, छः सात कोर्सेस होते हैं वहाँ पे पीएचडी लेवल के, वो कोर्सेज करवाते हैं, तो वो करना कंपलसरी होता है। तो एक साल आप वहाँ से लीव ले लेता है वो, दूसरे इंस्टीट्यूट में जाके एक साल कोर्स वर्क करेंगे, फिर उसके बाद वापस एक साल बाद उसको जॉब वापस कंटिन्यू करना है, तो लीव लेके जाएंगे, छोड़ना नहीं पड़ेगा जॉब, लीव लेके फिर वापस आप वहाँ पे जाके अपना जॉब करते रहो और साथ में पीएचडी भी करते रहो, ये है।
मतलब वो अगर दूसरे यूनिवर्सिटी से अगर पीएचडी करना चाह रहे होते तो उनको वही लीव लेना होता।
पीएचडी चलती रहेगी। हाँ जबकि सेम जैसे डीयू में सिस्टम क्या है, अब वो मान लो अनिल ही, जैसे मेरा क्लासमेट है, सावन एक लड़का है, तो सावन भी आई दिल्ली मेरा क्लासमेट था, तो सावन मीना है, तो राजस्थान है ना, ये लोग है, तो वो क्या है कि वो एमएससी के बाद ही डीयू में जाकर हुसैन कॉलेज में लग गया वो, और उसके बाद क्या हुआ, उसने डीयू में ही पीएचडी में एडमिशन ले लिया, तो वो जॉब भी कर रहा है, फुल टाइम जॉब भी है उसका और फुल टाइम पीएचडी भी है। तो डीयू में ये अलाउड है कि डीयू में जो फैकल्टीज हैं तो वो दोनों एक साथ कर सकते हैं, तो पीएचडी भी और जॉब भी एक साथ डीयू में कर सकते हैं, तो वहाँ पे लीव लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो उनका जॉब भी चल रहा है, पीएचडी भी चल रहा है, दोनों एक साथ चल रहा है पैरेलली, किसी में कोई डिस्टर्बेंस वो नहीं है, तो वैसा वहाँ पे है।
तो मतलब part-time सिर्फ उसके लिए है जो सेम कॉलेज से जो में जॉब कर रहे हैं सेम यूनिवर्सिटी में। अगर दूसरे यूनिवर्सिटी में जॉब कर रहा है तो वो part-time पीएचडी में नहीं जा सकता है।
part-time कर सकता है ना, क्यों नहीं कर सकता? मैं जब एग्जाम्पल अनिल का एग्जाम्पल दिया कि अनिल रामानुजन कॉलेज डीयू में है, उसको आईआईटी दिल्ली से पीएचडी करना है, तो वो उसका part-time पीएचडी होगा उसको। जैसे
अच्छा जो जॉब नहीं कर रहा है वो part-time कर सकता है।
हाँ, जॉब नहीं कर रहा वो part-time नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसको अलाउ ही नहीं करेगा, क्योंकि उसको आपको दिखाना पड़ता है कि आप part time PhD working professional के लिए है। तो जो जॉब नहीं कर रहा आई थिंक उनको अलाउ नहीं करेंगे, उनको फुल टाइम पीएचडी करना होगा या सेल्फ फाइनेंस कुछ ऐसा होगा। सो आई जहाँ तक मैंने पढ़ा है कि part time PhD generally working professional के लिए है, तो जनरली वो है ना, और उसमें एक्सपीरियंस मांगते हैं, ऐसे नहीं कराएंगे। दो साल आप कहीं पे वर्क कर रहे हो, जहाँ तक मैंने पढ़ा नोटिफिकेशंस कि टू इयर्स आप अगर कहीं वर्किंग हो, दो साल बाद ही कहीं पीएचडी आप ज्वाइन कर सकते हो part-time में भी। सो दे डोंट अलाउ, मतलब कहीं पे आप दो साल कंटिन्यू किए हो सर्विस, उसके बाद ही वो इंस्टीट्यूट आपको पीएचडी करने के लिए अलाउ करेगी और या कोई इंस्टीट्यूट पीएचडी में एडमिशन लेगी, तो वहाँ वर्किंग एक्सपीरियंस दिखाना पड़ता है।
मतलब टीचिंग एक्सपीरियंस जरूरी नहीं है, कॉर्पोरेट एक्सपीरियंस भी चलेगा।
कोई भी एक्सपीरियंस, टीचिंग नहीं, कहीं भी जॉब का एक्सपीरियंस, चाहे कॉर्पोरेट का हो या कोई भी फील्ड का एक्सपीरियंस हो, जहाँ वर्किंग हो दो साल से आप, तो उसका कुछ कंडीशन है, उसके बाद ही आप part-time पीएचडी कर सकते हैं। तो वो सब आता है, जो पीएचडी के नोटिफिकेशंस आते हैं वहाँ पे आप देखेंगे, या ऑनलाइन बहुत सारे रिसोर्सेस आजकल हैं, तो वो आप किसी इंस्टीट्यूट के वेबसाइट पर देख सकते हैं कि part-time पीएचडी के लिए क्या रेगुलेशन है उनका, तो वो मिल जाएगा आपको।
Thank you sir.
जी थैंक यू। चलिए आगे आते हैं। तो।